जय हिंद दोस्तों। साथियों, चंद्रयान 3 से रिलेटेड महत्वपूर्ण प्रश्न इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं, क्योंकि यह एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है। क्योंकि साथियों देश का गौरव जो है ऊंचा हुआ है और इसके साथ ही दक्षिणी ध्रुव पर चंद्रमा के सॉफ्ट लैंडिंग करने वाला जो है भारत पहला देश बन गया है। तो यहाँ से हमेशा ही प्रश्न आपकी परीक्षा में, चाहे उत्तर प्रदेश पुलिस हो, एसआई हो या कोई भी रेलवे का परीक्षा हो या एसएससी का हो, कोई भी एग्जाम हो, यहाँ से एक से दो प्रश्न तो जरूर ही आएंगे। ठीक है, तो यहाँ पर जितने भी इंपॉर्टेंट प्रश्न आपके बन रहे हैं उन सभी को पाँच मिनट में खत्म करने वाला हूँ। इसके बाद यहाँ से एक भी प्रश्न आपको बाहर नहीं मिलेगा। साथियों ध्यान से देखिएगा, पाँच मिनट की वीडियो है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपकी सभी परीक्षाओं के लिए। यूपी पुलिस और एसआई के लिए तो काफ़ी महत्वपूर्ण है, क्योंकि अभी हाल ही में ये घटना आपका जो है चंद्रयान 3 वाला हुआ था। तो यहाँ पर करंट अफेयर्स में आपके यहाँ से जो है एक से दो नंबर तो पक्के होने वाले हैं। तो चलिए साथियों शुरू करते हैं। ठीक है, ध्यान से देखिएगा, वीडियो पूरा जरूर देखिएगा। चंद्रयान 3 भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन, जिसको शॉर्ट में इसरो भी कहा जाता है, ठीक है, का तीसरा चंद्र मिशन है। यानी कि जो चंद्र मिशन है ये तीसरा चंद्र मिशन है। इसके पहले चंद्रयान 1 और चंद्रयान 2 लॉन्च किया जा चुका है और ये तीसरा चंद्रयान था। ठीक है, और इसको जो है भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन द्वारा लॉन्च किया गया था। ठीक है, चंद्रयान 3 ने चांद चांद की सतह पर उतरकर इतिहास रच दिया है। चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर सफलतापूर्वक उतरने वाला भारत पहला देश बन गया है। ठीक है, अगर पूछे कि चंद्रमा की सतह पर और दक्षिणी ध्रुव पर जो है कौन सा देश पहले सॉफ्ट लैंडिंग कराने वाला बन गया है, तो ये भारत बन गया है। ठीक है, यानी कि अभी तक जो है चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर कोई भी देश जो है सॉफ्ट लैंडिंग नहीं करा पाया था। चंद्रमा पर विक्रम लैंडर की सॉफ्ट लैंडिंग के बाद प्रज्ञान रोवर उसमें से निकलेगा और चंद्रमा की सतह पर घूमकर शोध करेगा। ठीक है, तो यहाँ पर जो है अभी आगे आपको चीजें मिलेंगी प्रज्ञान और रोवर के बारे में। ठीक है, तो यहाँ पर जो है चंद्रमा की सतह पर घूमकर शोध करेगा और जानकारी जुटाएगा। इसके साथ ही भारत अमेरिका, चीन और पूर्व सोवियत संघ के बाद चंद्रमा की सतह पर सॉफ्ट लैंडिंग करने वाला दुनिया का चौथा देश बन गया है। यानी कि जो है चंद्रमा की सतह पर सॉफ्ट लैंडिंग करने वाला भारत चौथा देश बन गया है, चौथा देश बन गया है। ठीक है, यानी कि इसके पहले अमेरिका, चीन और पूर्व सोवियत संघ ने जो है ऐसा कारनामा कर दिखाया था। तो चलिए अब महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखते हैं, ध्यान से देखिएगा और यहीं से आपके जो है प्रश्न जो है परीक्षा में आने वाले हैं। तो चलिए पहला प्रश्न देखते हैं, चंद्रयान 3 को निम्नलिखित में से किस केंद्र से लॉन्च किया गया है? तो पहला प्रश्न काफी महत्वपूर्ण, ऐसे ही प्रश्न आपकी परीक्षा में मिलेंगे हंड्रेड परसेंट। तो साथियों जो चंद्रयान 3 है इसको किस केंद्र से लॉन्च किया गया है? तो आपका सही उत्तर हो जाएगा सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र, ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा। ठीक है, कौन सा अंतरिक्ष केंद्र? सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र, आपका बी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, चंद्रयान 3 के प्रक्षेपण में किस प्रक्षेपण यान का उपयोग किया गया है? ठीक है, किस प्रक्षेपण या, यान का जो है उपयोग किया गया है? तो यहाँ पर आपका सही उत्तर हो जाएगा option A G S L V. ठीक है, जी एस एल वी, इसी तरह से आपको परीक्षा में लिखा मिलेगा इंग्लिश में जी एस एल वी। ठीक है, ये जो है आपका ऑप्शन ए सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला हमारा क्वेश्चन नंबर है तीन, चंद्रयान 3 में प्रयुक्त प्रणोदन मॉड्यूल का द्रव्यमान कितना है? तो यहाँ पर तीसरे का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि 2148 किलोग्राम, यानी कि 2148 किलोग्राम किसका द्रव्यमान है? आपका जो है प्रणोदन मॉड्यूल का। ठीक है, तो ये आप जानते रहिएगा। चलिए साथियों अगला क्वेश्चन देखते हैं। चंद्रयान 3 के लैंडर और रोवर का मिशन जीवन बराबर है, यानी कि कितने दिन जो है चंद्रमा पर जो है ये रहेंगे? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, यानी कि 14 पृथ्वी दिवस। जो साथियों आपका चंद्रयान 3 के लैंडर और रोवर हैं उसका एक चंद्र दिवस के बराबर जो वहां पर रहेंगे, और पृथ्वी पर अगर एक चंद्र दिवस की बात करें तो 14 पृथ्वी दिवस के बराबर होता है, यानी कि 14 दिन पृथ्वी के जो है एक चंद्र दिवस के बराबर होता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। चंद्रयान 3 मिशन के लैंडर को कहा जाता है, तो चंद्रयान 3 का जो लैंडर है उसका क्या नाम था? तो यहाँ पर आपका सही उत्तर हो जाएगा विक्रम लैंडर। इसका नाम था क्या? विक्रम लैंडर। इसको इस तरह से आप याद कर सकते हैं, विक्रम लैंडर। तो ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा। क्या नाम था? विक्रम नाम था। अगला क्वेश्चन है, चंद्रयान 3 का लक्ष्य चंद्रमा के किस हिस्से के पास उतरने का है? तो आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, दक्षिणी ध्रुव। कौन से? दक्षिणी ध्रुव पर सॉफ्ट लैंडिंग करने का जो है लक्ष्य रखा था चंद्रयान 3 ने। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। चंद्रयान 3 कब लॉन्च किया गया था? तो चंद्रयान 3 आपका लॉन्च कब किया गया था? तो ऑप्शन बी आपको सही हो जाएगा 14 जुलाई को। ठीक है, 14 जुलाई 2023 को चंद्रयान 3 को लॉन्च किया गया था, तो ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अन्य देशों के चंद्र मिशनों की तुलना में चंद्रयान 3 की लैंडिंग की अनूठी विशेषता क्या है? तो ये आपका क्वेश्चन नंबर 8 है। तो यानी कि जो अन्य देशों ने चंद्रयान लॉन्च किया था उस, उसके, उससे अलग जो भारत ने लॉन्च किया है उसकी विशेषता अलग क्या है? तो यहाँ पर आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर उतरना। अन्य जो देश थे वो चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर नहीं उतर पाए थे अभी तक। तो यहाँ पर जो है विशेषता क्या है इसकी कि चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर उतरना इसकी एक अनूठी विशेषता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। किस तारीख को लैंडर को प्रोपल्सन मॉड्यूल से सफलतापूर्वक अलग किया गया था? ठीक है, तो यहाँ पर आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, 17 अगस्त को। ठीक है, 17 अगस्त को जो है अलग किया गया था, 14 जुलाई को लॉन्च किया गया था और इसके बाद जो है 17 अगस्त को ये जो है आपका अलग किया गया था, किसको? लैंडर को। ठीक है, प्रोपल्सन मॉड्यूल से। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला हमारा क्वेश्चन है, चंद्रयान 3 अंतरिक्ष यान ने दूसरा डी बूस्टिंग पैंतरेबाजी कब की? ठीक है, तो आपका सही उत्तर हो जाएगा कौन सा? आपका ऑप्शन बी सही हो जाएगा, 19 अगस्त को। कब? 19 अगस्त को जो है ये आपका जो है चलना फिरना चंद्रमा की सतह पर चालू हो गया था, तो ऑप्शन बी आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। इसरो टेलीमेट्री ट्रैकिंग और कमांड नेटवर्क ISTRAC कहाँ स्थित है? तो ये आपका सही उत्तर कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन डी यानी कि बंगलुरु में। कहाँ पर? बंगलुरु में। तो यानी कि I S T R A C इसको कहेंगे इसरो टेलीमेट्री ट्रैकिंग और कमांड नेटवर्क, ठीक है। तो कहाँ पर स्थित है? बंगलुरु में। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। 25 जुलाई 2023 को किए गए युद्धाभ्यास का उद्देश्य क्या था? तो इसका क्या उद्देश्य था? आपका ऑप्शन सही हो जाएगा कक्षा उत्थान, ठीक है। तो इसका उद्देश्य क्या था? जो आपका 25 जुलाई 2023 को किया गया था युद्धाभ्यास, उसका था कक्षा उत्थान, ठीक है। तो साथियों अगला क्वेश्चन देखते हैं, चंद्रयान 3 मिशन के निदेशक कौन है? तो चंद्रयान 3 मिशन के निदेशक आपके कौन है? ऋतु करिधल हैं। और ये आपके एक जो है प्रसिद्ध है वैज्ञानिक और प्रमुख वैज्ञानिक हैं किसके? इसरो के। और उन्होंने जो है चंद्रयान 3 के प्रक्षेपण का नेतृत्व किया था, ठीक है। तो ये जो है आपके हो गए ऋतु करिधल। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन, काफी महत्वपूर्ण आपके लिए। चंद्रयान 3 का कुल वजन कितना है? तो चंद्रयान 3 का जो टोटल वजन है वो आपका कितना है? तो ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा। कौन सा? ऑप्शन बी, यानी कि 3900 किलोग्राम, यानी कि 3900 किलोग्राम, ठीक है। अगर अकेले प्रणोदन मॉड्यूल का वजन की बात करें, अकेले जो प्रणोदन मॉड्यूल है उसका वजन की बात करें तो 2148 किलोग्राम, और जो है लैंडर और रोवर दोनों का वजन कितना है? 1752। लैंडर और रोवर का जो है 1752 किलोग्राम, जिससे चंद्रयान 3 का टोटल वजन कितना हो जाता है? 3900 किलोग्राम, ठीक है। तो आप जानते रहिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, मिशन चंद्रयान 3 की कुल लागत कितनी है? तो जो है टोटल कितना पैसा लगा बनाने में चंद्रयान 3 को, तो यहाँ पर आपका जो है हो गया 600 करोड़। कितना? 600 करोड़ आपका जो है टोटल लागत लगा था चंद्रयान 3 को लॉन्च करने और बनाने में। तो यहाँ से आपको जो है साथियों उम्मीद है सभी क्वेश्चन पसंद आए होंगे, तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करें, और चैनल पर नए हैं तो ऐसी ही बेहतरीन वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। इसका सोल्यूशन भी आपको हमारे पीडीएफ में नीचे मिल जाएगा। ये पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिलेगा, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। चलिए अगले वीडियो में मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।